अरे कहना क्या चाहते हो अरे कहना क्या चाहते हो कि आप तैयार हो जाए टी टुटी बड़ कप के लिए और अपनी टिकेट कंफर्म करा लीजे क्योंकि फिर ये मौका आपको नहीं मिलने वाला है क्योंकि ये संग्राम बड़ा भयंकर होने वाला है एक जूंसे होने वाले इस महा संग्राम के लिए ICC ने सुप्रवार को कारिकरम घुसित कर दिया जो टीम है इस तरीके से रही इसमें कुछ चार ग्रूपों को बाटा गया है का जो मिस्रट किया गया है कुछ नई और पुरानी टीमों के नई टीमों की अगर बात करें तो नई टीमों में कनाड़ा, अमेरिका, ओमान, स्कॉटलेंड, नामी विया, पापवा, न्यूगिनी, युगांडा, निदरनाड, नैपाल ऐसी टीमें आपको दिखाई देगी, वहीं अगर पुरानी टीमों की चेंपियन्स की बात करें तो भारत, पाकिस्तान के साथ साथ आपको ऑस्टेलिया, इंगलेंड, न्यूजलेंड, वेस्ट इंडिस, साउथ अफरीगा और स्रीलंका वंगला देश जल्ची, पुरानी टीमों का भी आपको मेल देखने को मिल जाएगा, तो दोस्तों थाम के बैठे, आप अपने आपको क्योंकि इसवार का जो महा संग्राम होने वाला है, बड़ा ही बहंकर होने वाला है, क्योंकि इसवार की जो मेजवानी कर रहा है, वो अम ब में यानि के भारत और पाकिस्तान के बीच सबकी नजरह हैं और उसके लिए टिकेट अबी से बहुत तेजी से बुगिंग होना स्टाट होगया था दोस्तो 9 जून को New York में भारत और पाकिस्तान के बीच एक बार फिर जंग होने वाली है, ताकि सबी गुरूपव में छोट वही में अगर गुरूप D की बात करता हूँ तो साउथ अफरीका, स्रीलंका, बंगलादेश, नीदरलेंड्स और नैपाल जैसी टीम हैं दोस्तों हमेशा की तरह सबी गुरूपों में से दो-दो टीम है निकलनी है अब वो दो-टीम हैं? वो समय ही बताएगा लेकिन क्वाटर फाइनल और सेमिफ़ाइट इस वार दिल्चस्प होने वाला है और उसके वाग फिर फाइनल लेकिन दोस्तों आप किस टीम को पसंद करना चाहते हैं किन दो टीमों के बीच में फाइनल देखना चाहते हैं आप यह कमेंट्स करके मुझे अवश्य बताएं और अधिक जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और वीडियो को लाइक और सेर करना न भूलें जिससे कि इसके बारे में और लोगों को भी पता चल जाए क्योंकि अगर लोगों को पता लेट से चला तो उनको निश्य तोर पर टिकेट मिलना हो जाएगा तो दोस्तो अगर आप भी इस तरह से पाकिस्तान और इंडिया के मैच या अन्नी मैचों के बारे में आनंद उठाना चाहते हैं लाइब देखना चाहते हैं तो फटा वट से आप जल्दी से टिकेट बुकिंग कराकर अपनी सीट को पका कर लीजे और जाने से पहले में एक बार फिर आपसे कहूंगा कि मेरे चनल को सब्सक्राइब पर वीडियो को लाइक और सेयर कर दीजे जिससे और लोगों के बारे में पता चल सके तो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद